नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि सन 1857 के विद्रोह की प्रकृति के बारे में विभिन्न विद्वानों के, विभिन्न इतिहासकारों के क्या मत रहे हैं और साथ-साथ हम ये भी देखेंगे कि इतने बड़े लेवल पर जनता जब इस विद्रोह से जुड़ी, जनता में इतना आक्रोश भरा हुआ था, उसके बाद भी ऐसे क्या कारण थे जिनकी वजह से ये विद्रोह विफल हो गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है what was the nature of the revolt of 1857, why did the revolt fail. 1857 के विद्रोह की प्रकृति क्या थी, विद्रोह विफल क्यों हुआ। तो सबसे पहले हम विभिन्न इतिहासकारों के मत के बारे में बताएंगे। हम बताएंगे विभिन्न इतिहासकार विद्रोह की विभिन्न प्रकृति पर विचार करते हैं। कुछ विद्वान इसे केवल सिपाही विद्रोह मानते हैं, खाली सिपाही म्यूटनी कंसीडर करते हैं। कुछ इसे स्वतंत्रता का पहला युद्ध मानते हैं, यानी some consider it the first war of independence. कुछ इसे स्वतंत्रता का एक योजनाकार युद्ध मानते हैं, some consider it to be a planned war of independence. And कुछ विद्वान ये मानते हैं ये ना तो पहला विद्रोह था, ना ही ये राष्ट्रीय विद्रोह था और ना ही ये स्वतंत्रता संग्राम था। यानी some neither consider it a first और नेशनल और a war of independence at all. 1857 के विद्रोह की प्रकृति पर विभिन्न इतिहासकारों के विचार इस प्रकार हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के विचार, जो कि हमारे पहले प्रधानमंत्री थे। उनके अनुसार 1857 का विद्रोह कुछ राष्ट्रवादी तत्वों के साथ एक सामंती विद्रोह था, यानी कि एक ये फ्यूडल अपराइजिंग था। इसके बाद आते हैं M N Roy. M N Roy के अनुसार ये विद्रोह वाणिज्यिक पूंजीवाद के खिलाफ सामंतवाद का एक स्टैंड था। The revolt was a stand of feudalism against commercial capitalism. R P Dutt का मानना था कि ये विद्रोह पुरानी सामंती व्यवस्था के बचाव में किया गया था। आर सी मजूमदार का कहना था कि 1857 का विद्रोह ना तो पहला था, ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम। तो ये आर सी मजूमदार का जो स्टेटमेंट है 1857 के विद्रोह को लेकर के, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और UPSC mains में भी इससे डायरेक्ट इस स्टेटमेंट को लेकर के क्वेश्चन पूछा जा चुका है और कई बार प्रीलिम्स में भी स्टेटमेंट दिया जा चुका है, तो आप इस स्टेटमेंट को याद रखिएगा।
फिर एस वी चौधरी के शब्दों में हम देखें तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत के लोगों का एक कंबाइंड स्टेप था विभिन्न वर्गों का एक विदेशी शक्ति के खिलाफ। और एस बी चौधरी का मानना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक बेस बना जो आने वाले समय में जो स्वतंत्रता आंदोलन हुए थे उनके लिए। और मार्क्सवादी इतिहासकारों का कहना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विदेशी और सामंती बंधनों के खिलाफ सैनिकों और किसानों के लोकतांत्रिक गठबंधन का संघर्ष था एक। उसके बाद हम देखेंगे विद्रोह के विफल होने के क्या कारण थे। इससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के पेड ग्रुप से स्टार्ट है। आप नीचे दिए गए नंबरों पे कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको उन सारे वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके अलावा बाकी और सारे, बहुत सारी पीडीएफ प्रोवाइड करके आपका सारा सिलेबस कवर किया जाएगा, आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी, आपके आंसर्स को रिव्यू किया जाएगा, तो आपकी प्रिपरेशन में बहुत इंप्रूवमेंट हो जाएगा। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इतने बड़े लेवल पे जनसंख्या के जुड़ने के बाद भी वो कौन से कारण ऐसे थे जिसने इस विद्रोह को थोड़ा कमज़ोर कर दिया और ये विद्रोह जितना सफल होना चाहिए था सफल नहीं हुआ। तो सबसे पहला कारण था अखिल भारतीय भागीदारी का अभाव। इस विद्रोह में सबसे ज़्यादा पार्ट किसने लिया था? जो सबसे निचले वर्ग के लोग थे या ज़मींदार थे जिनके पास से कुछ छिन गया था और अब उनके पास खोने के लिए कुछ था नहीं, तो उनका ये मानना था कि अगर हम लड़ें तो हम कुछ पा सकते हैं। हमने पिछले वीडियो में विद्रोह के कारण डिस्कस किए हैं, तो उसी से हमारा ये विद्रोह के विफल होने का एक कारण सामने आता है कि इसमें एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी से ज़्यादा लोग आए थे। अब पेजेंट्स ने इसमें बढ़ चढ़ के भाग लिया था क्योंकि उनकी ज़मीनें छिन गई थीं, ज़मींदारों ने भाग लिया था क्योंकि उनके पास से ज़मींदारी राइट्स छिन गए थे, कुछ शासकों ने भाग लिया था क्योंकि उनकी जो शासन था, उनका राज्य था वो छिन गया था। तो इस तरीके से पार्ट इसमें नंबर ऑफ पीपल ज़्यादा थे, लेकिन ये ऑल इंडिया लेवल पर इस पे इससे लोगों ने भाग नहीं लिया था। बहुत सारे राजा और जो बहुत सारे व्यापारी थे वो अंग्रेज़ों के लॉयल बने रहे। तो सबसे पहले अखिल भारतीय भागीदारी का अभाव इस विद्रोह के विफल होने का सबसे बड़ा और पहला कारण बना। विद्रोह के में भारत के उत्तरी भाग में अधिक सक्रिय था और पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी भाग में यह अप्रभावी रहा। अगर ये विद्रोह भारत के इन सारे भागों में भी प्रभावी रहा होता, अगर आप समझ लीजिए यहाँ पे गुजरात के साइड ये विद्रोह ज़्यादा प्रभावी रहा होता, तो यहाँ से जो मॉडर्न आर्म्स थे ये हमारे सोल्जर्स तक पहुँच जाते और जो अंग्रेज़ों के पास आर्म्स थे उससे मैच करते तो हमारे सोल्जर्स भी उनके मुकाबले बराबर हो जाते और वो अच्छे से लड़ाई कर पाते। लेकिन यहाँ पे गुजरात वाले रीजन में जो पानी से जहाँ पे आर्म सप्लाई हो सकती थी, यहाँ पे अदर यूरोपियंस पावर थी, लेकिन इधर के लोगों को अंग्रेज़ों ने अपने में मिला रखा था, इस वजह से यहाँ से कोई सप्लाई नहीं हुई। उसके अलावा ये जो पंजाब वाला एरिया है वहाँ से अगर कोई सप्लाई हो सकती थी तो वहाँ नहीं हुई क्योंकि पंजाब ने भी साथ दिया था। तो इस तरीके से अलग-अलग राज्यों ने साथ दिया है अंग्रेज़ों का और पूरे इंडिया भर से पार्टिसिपेशन नहीं देखने को मिलता है और ये विद्रोह का विफल होने का एक कारण बनता है। फिर एक तो आया ऑल इंडिया लेवल पार्टिसिपेशन नहीं था, उसके अलावा समाज के सभी वर्गों का पार्टिसिपेशन नहीं था। जैसे कि साहूकार, व्यापारी, बड़े ज़मींदार, शिक्षित भारतीय और कुछ शासक ये अंग्रेज़ों के प्रति वफादार रहे। जैसे कि हमने देख लिया था कि किस तरीके से सेक्शन ऑफ़ सोसाइटी इस पूरे विद्रोह में ज़्यादा इन्वॉल्व हुआ था और एक मिडिल क्लास जो क्रिएट किया था अंग्रेज़ों ने, वो मिडिल क्लास हमेशा से लॉयल रहता था अंग्रेज़ों के लिए। तो ये एक सोसाइटी में डिवीज़न क्रिएट हो गया। सोसाइटी के कुछ सेक्शन में पार्ट लिया और कुछ सेक्शन ने पार्ट नहीं लिया। जैसे इंडिया में अलग अलग रीजन ने पार्ट नहीं लिया, उस तरीके से अलग अलग सोसाइटी के वर्गों ने भी पार्ट नहीं लिया, वो भी इस विद्रोह के विफल होने का एक कारण बना। फिर तीसरा कारण बनता है कि आधुनिक हथियारों और उपकरणों की कमी थी। तो हमारे जो सोल्जर्स थे, वो अपने पुराने हथियारों से, वो तलवारों से लड़ रहे थे और अंग्रेज़ों के पास गन्स हुआ करती थी। तो उनके पास इतनी अच्छी व्यवस्था नहीं थी, उतने अच्छे आर्म्स नहीं थे, जिससे वो अंग्रेज़ों का मुकाबला कर पाएँ। और ये आर्म्स की सप्लाई जिन जिन रास्तों से हो सकती थी, उन सारे रास्तों पे या तो अंग्रेज़ों ने अपने कब्जे कर रखे थे, यहाँ जो यहाँ जो शासक हुआ करते थे उनको अपने में मिला रखा था। तो कोई भी सपोर्ट इन्हें नहीं मिल पाया, किसी भी तरीके का आर्म्स और किसी भी तरीके का पैसा इन्हें नहीं मिल पाया कि वो इनके पास अच्छा खासा पैसा होता तो वो खरीद सकते। तो कोई भी इन्हें फाइनेंशियल या किसी भी तरीके का सपोर्ट नहीं मिला। एक तरफ़ जहाँ अंग्रेज़ों के पास आधुनिक हथियार थे, वहीं भारतीय तलवार और भाले से लड़ रहे थे और यही विद्रोह के दमन का एक कारण भी बना। एक और कारण था टेलीग्राफ लाइनें। अच्छा, उस टाइम पे टेलीग्राफ लाइनें उतने बड़े लेवल पे नहीं पहुँची थी, पर नॉर्थ इंडिया में फिर भी टेलीग्राफ लाइनें बिछ चुकी थी। और टेलीग्राफ लाइनों के बिछने से होता क्या था कि एक जगह से दूसरी जगह खबर पहुँच जाती थी कि हम यहाँ पे विद्रोह हुआ है, यहाँ पे भी हो सकता है। अंग्रेज़ आपस में खबर पहुँचा दिया करते थे। तो यहाँ के जो सैनिक टुकड़ियाँ होती थी उनके हथियार छीन लिए जाते थे कि ये विद्रोह अगर करें भी तो उस लेवल पे ना कर पाए, क्योंकि अगर हथियार होंगे तो वो ज़्यादा बड़ा विद्रोह कर सकती हैं और हाथ पैर से इंसान लड़ेगा तो कितना लड़ेगा। तो उसका विद्रोह का शुरू होने से पहले ही दमन कर सकते थे अंग्रेज़ टेलीग्राफ लाइनों से। और टेलीग्राफ लाइन है जिसने अंग्रेज़ों के विद्रोह के बारे में जानकारी प्रसारित करने में मदद की थी और सैनिकों को हथियार ले जा सकते थे और विद्रोह को रोक सकते थे। तो ये सैनिकों के हथियार छीन लिया करते थे जब इनको खबर मिल जाती थी कि ऐसे स्प्रेड हो रहा है एक तरीके ये पूरा revolt एक 1857 का, तो उस टाइम पे वो हथियार ले लिया करते थे जिससे कि ज़्यादा फैले ना ये revolt. उसके बाद चौथा कारण था किसी भी एक केंद्रीय नेतृत्व की कमी थी। हमने पिछले वीडियो में देखा कि अलग-अलग रीजन्स में अलग-अलग लीडर्स थे, लखनऊ में बेगम हज़रत महल थी और बिहार में कुंवर सिंह थे, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई थी। तो लीडर्स थे, बहुत इंटेलिजेंट लीडर्स थे, बहुत अच्छे लीडर्स थे वो, लेकिन एक सेंट्रल लीडरशिप की कमी थी। बहादुर शाह शाह ज़फ़र को उन्होंने लीडर घोषित किया था, लेकिन बहादुर शाह ज़फ़र ने कह दिया था कि नॉमिनल लीडर वो रहेंगे, वो एक्चुअली कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि ना अब उनका शरीर साथ देता है, ना अब उनकी एज है कि वो लीड कर सके किसी रिवॉल्ट को। और दिल्ली में बखत खान ने फिर लीड करा। तो एक सेंट्रल लीडरशिप की कमी थी। अगर एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल लीडरशिप रही होती, उसने एक अलग अलग रीजन के लीडर्स को लीड किया होता और फिर इन्होंने लोगों को लीड किया होता, तो ये रिवॉल्ट काफ़ी अच्छे से स्प्रेड हो सकता था, ये रिवॉल्ट काफ़ी अच्छा रूप ले सकता था। पर एक सेंट्रल लीडरशिप के, एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रल लीडरशिप की कमी ने इस रिवॉल्ट को वीक कर दिया। उसके बाद यूनिटी की कमी थी, एकता की कमी थी। जैसे हमने देखा कि ना ऑल इंडिया पार्टिसिपेशन था, ना ऑल सेक्शन ऑफ सोसाइटी का पार्टिसिपेशन इस uh, पूरे रिवॉल्ट में देखने को मिलता है। तो एकता की कमी एक बहुत बड़ा कारण बनी, जबकि अंग्रेज़ों में एकता थी और इंडियंस में एकता नहीं हुआ करती थी। अलग अलग राजा अलग अलग लड़ रहे थे, अलग अलग लोग अपने पर्सनल कॉजेज़ के लिए लड़ रहे थे, कोई भी इस मोटिव से नहीं लड़ रहा था कि हमें भारत को आज़ाद कराना है। किसान लड़ रहे थे इसलिए क्योंकि उनकी ज़मीनें छिन गई थी, ज़मींदार अपनी ज़मींदारी वापस पाने के लिए लड़ रहे थे, जो शासक थे वो अपना राज्य वापस पाने के लिए लड़ रहे थे। तो इंडिया को अंग्रेज़ी शासन से आज़ाद कराने के लिए कोई भी नहीं लड़ रहा था, ये पूरा सब कोई अपने अपने मतलब से लड़ रहा था। और तो एक तो उनके जो मोटिवेशंस थे उनमें कोई यूनिटी नहीं थी, उसके अलावा सबने पार्ट नहीं लिया था। तो यद्यपि विद्रोह में जन भागीदारी देखी गई थी, लेकिन भागीदारी का कोई सामान्य कारण नहीं था। प्रत्येक व्यक्ति अपनी अपनी शिकायतों के लिए विद्रोह कर रहा था। फिर उसके बाद हम आंसर को कंक्लूड करेंगे ये बताते हुए कि अपनी विफलता और दमन के बावजूद भी अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आधुनिक राष्ट्रवाद का मार्ग प्रशस्त करने में महत्वपूर्ण है। देखिए, अठारह सौ सत्तावन के बाद कंपनी रूल हट जाता है और ब्रिटिश गवर्नमेंट शासन ले आती है क्वीन का, यानी क्राउन रूल हो जाता है, ताज का शासन हो जाता है भारत में। उसके बाद अंग्रेज़ों की पॉलिसीज चेंज होती हैं, जैसे हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। फिर अंग्रेज़ों की पॉलिसी के अगेंस्ट में इंडियन लोगों के जो है वो रिफॉर्म्स आते हैं, उनके रिएक्शंस आते हैं हम कह सकते हैं। तो उसी रिएक्शन में इंडियन नेशनल कांग्रेस बनती है। उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस से पहले भी बहुत सारी छोटी-छोटी पार्टियाँ बनती हैं। फिर उसके बाद कई सारे मूवमेंट होते हैं और नेशनलिस्ट आगे आते हैं। तो जो नेशनलिस्ट आए हैं और जो पार्टीज़ बनी हैं, ये एक तरीके से अंग्रेज़ों की पॉलिसी के खिलाफ इंडियंस का रिएक्शन था, जिसे कि हम आगे आने वाले वीडियो में डिटेल में देखेंगे। और इतने ही अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने हम कह सकते हैं कि एक तरीके का बेस तैयार करा था। एक तो लोगों को समझ में आ गया था कि अंग्रेज़ों पे थोड़ा सा हम हावी हो सकते हैं तो चेंजेस आ सकते हैं। उसके अलावा इनकी जो पॉलिसीज़ आ रही थी, इनकी कैरेट एंड स्टिक टाइप की पॉलिसी, उसको भी लोगों को फिर वो समझ में आ रही थी। उसके बाद हम देखेंगे कि दादा भाई नौरोजी ने कैसे इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का एवेल्युएशन किया था। उन्हीं सब के अगेंस्ट में फिर जो रिएक्शंस आते हैं वो सब कुछ एक साथ मिल करके फिर राष्ट्रवाद का एक मार्ग प्रशस्त करते हैं। They pave the way for modern day nationalism. तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि 1857 का विद्रोह एक तरीके से बेस बनाने में काफ़ी कारगर साबित हुआ था। यूँ तो ये विफल रहा था, कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं ला पाया था और साल भर के अंदर ही सप्रेस भी कर दिया गया था। सारी ज़मीन जितनी भी अंग्रेज़ों की शासन वाली जगह थी सब उन्हें वापस मिल गई थी, लेकिन एक तरीके से इसने बेस क्रिएट किया था। और इस पूरे रिवॉल्ट ने प्रेरणा दी थी और यह ब्रिटिश सरकार के प्रशासन नीतियों में बदलाव का कारण भी बना, जिसे कि हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पिछला वीडियो जाके देख सकते हैं, उसमें क्या-क्या चेंजेस आए थे पॉलिसीज़ में 1857 के विद्रोह के बाद, वो मैंने डिटेल में डिस्कस करके रखा है। तो इसी के साथ हमने 1857 के विद्रोह को डिटेल में कवर कर लिया है। अब इससे प्रीलिम्स या मेंस में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आई होप आप उसे बहुत अच्छे से आंसर कर पाएंगे। तो बने रहिएगा चैनल के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.